Hello guys, aaj ke is video me ham Google Pay Se profile photo ko hatana सीखेंगे। तो गाइज अगर आप गूगल पे में प्रोफाइल फ़ोटो लगाए हुए हैं तो जब भी आप अपने गूगल पे से किसी को पैसा ट्रांसफ़र करते हैं तो उसके गूगल पे में इस तरह का प्रोफाइल फ़ोटो जो है शो होता है। तो गाइज अगर आप आपका जो गूगल पे में प्रोफाइल फ़ोटो लगा हुआ है, अगर आप इस प्रोफाइल फ़ोटो को अपने गूगल पे से डिलीट करना चाहते हैं या फिर हटाना चाहते हैं तो कैसे आप इसे हटाएंगे, यही आज के इस video में हम जानेंगे। तो गाइज गूगल पे से प्रोफाइल फ़ोटो को हटाने के लिए सबसे पहले आपको जो गूगल पे का एप्लीकेशन है उससे ओपन कर लेना है। और ओपन करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का गूगल पे का होम स्क्रीन आएगा। उसके बाद यहाँ पर आपको गूगल पे के प्रोफाइल फ़ोटो में क्लिक करना है। प्रोफाइल फ़ोटो में क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइस इससे आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको एक ऑप्शन मिलेगा मैनेज गूगल अकाउंट। तो गाइज यहाँ पर आपको मैनेज गूगल अकाउंट के इस ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे आप मैनेज गूगल अकाउंट के इस ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज आपके गूगल पे में जो भी प्रोफाइल फ़ोटो लगा हुआ है वह प्रोफाइल फ़ोटो यहाँ पर आपको दिखाई पड़ेंगे। तो यहाँ पर आपको इस प्रोफाइल फ़ोटो में क्लिक करना है और प्रोफाइल फ़ोटो में क्लिक करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आएगा। तो गाइज अगर आप यहाँ से इस प्रोफाइल फ़ोटो को हटाना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको नीचे एक ऑप्शन मिलेगा रिमूव का। तो यहाँ पर आप रिमूव के इस ऑप्शन में क्लिक करके इस प्रोफाइल फ़ोटो को हटा सकते हैं। और गाइज अगर आप इस प्रोफाइल फ़ोटो को चेंज करना चाहते हैं यानी कि बदलना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक चेंज का ऑप्शन मिलेगा। यहाँ पर आप चेंज के इस ऑप्शन में क्लिक करके इस प्रोफाइल फ़ोटो को चेंज भी कर सकते हैं। तो गाइज यहाँ पर हम इस प्रोफाइल फ़ोटो को हटाएंगे, इसलिए यहाँ पर हम रिमूव के इस ऑप्शन में क्लिक कर लेते हैं। जैसे आप रिमूव के ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपका दोबारा एक रिमूव का ऑप्शन आएगा। तो गाइज यहाँ पर आपको दोबारा इस रिमूव के ऑप्शन में क्लिक करना है। तो जैसे आप दोबारा यहाँ पर रिमूव के ऑप्शन में क्लिक करते हैं तो आपके गूगल पे में जो भी प्रोफाइल फ़ोटो लगा हुआ था वह प्रोफाइल फ़ोटो आपका गूगल पे से रिमूव हो जाता है। तो गाइज अब आपको क्या करना है, आपका जो गूगल पे का एप्लीकेशन है उससे एक बार लॉग आउट कर लेना है और लॉग आउट करने के बाद आपको दोबारा लॉगिन करना है। तो गाइज जब तक आप गूगल पे के अकाउंट को एक बार लॉग आउट करने के बाद दोबारा लॉगिन नहीं करते हैं तब तक आपका गूगल पे से जो प्रोफाइल फ़ोटो है वह रिमूव नहीं होता है। इसलिए इससे आपको एक बार पहले लॉग आउट करना है। तो लॉग आउट करने के लिए आपको इससे गूगल पे के होम पेज में आ जाना है और होम पेज में आने के बाद यहाँ पर आपको दोबारा प्रोफाइल फ़ोटो में क्लिक करना है और प्रोफाइल फ़ोटो में क्लिक करने के बाद इससे आपको थोड़ा नीचे स्क्रॉल डाउन करना है और स्क्रॉल डाउन करने के बाद यहाँ पर आपको सेटिंग्स के ऑप्शन में क्लिक करना है।
सेटिंग्स के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे एक साइन आउट का ऑप्शन मिलेगा। तो गाइज यहाँ पर आपको साइन आउट के इस ऑप्शन में क्लिक कर लेना है। साइन आउट के ऑप्शन में क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको दोबारा इस साइन आउट के ऑप्शन में क्लिक करना है। तो जैसे आप साइन आउट के ऑप्शन में क्लिक करते हैं आपका जो गूगल पे का अकाउंट था वो साइन आउट हो जाता है। और साइन आउट होने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। तो गाइज यहाँ पर आपको अपना मोबाइल नंबर दिखाई पड़ेंगे। तो गाइज अब आपको अपने गूगल पे का जो अकाउंट था दोबारा उसे लॉगिन कर लेना है। तो लॉगिन करने के बाद यहाँ पर आपको नीचे इस कंटिन्यू के ऑप्शन में क्लिक करना है। जैसे आप कंटिन्यू के ऑप्शन में क्लिक कीजिएगा तो यहाँ पर आपको नीचे कुछ टर्म एंड कंडीशन एक्सेप्ट करने का ऑप्शन आएगा। तो यहाँ पर टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करना होता है और टर्म एंड कंडीशन को एक्सेप्ट करने के बाद आपके रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर में एक ओटीपी सेंड किया जाता है और वह जो ओटीपी है वह ओटीपी Google Pay automatic deduct भी कर लेता है। और ओटीपी डिडक्ट करने के बाद आपके सामने कुछ इस तरह का इंटरफेस आता है। तो गाइज अगर आप यहाँ पर अपना बैंक अकाउंट को एक्टिवेट करना चाहते हैं तो यहाँ पर आपको एक्टिवेट का ऑप्शन आएगा। तो फिलहाल इससे हम नॉट नाउ कर लेते हैं। यहाँ पर आपका जो गूगल पे का एप्लीकेशन है दोबारा लॉगिन हो जाता है। तो दोबारा लॉगिन होने के बाद अब आपको गूगल पे का जो एप्लीकेशन है इससे एक बार क्लोज कर देना है। और क्लोज करने के बाद जब आप दोबारा इसे कुछ देर बाद ओपन कीजिएगा तो यहाँ पर आपका जो प्रोफाइल फ़ोटो था वह यहाँ से आपका हट जाएगा। तो गाइज यहाँ पर हम इसे क्लोज कर लेते हैं। और क्लोज करने के बाद जब हम दोबारा गूगल पे के एप्लीकेशन को ओपन करते हैं तो यहाँ पर आप देख सकते हैं यहाँ पर मेरा जो गूगल पे में प्रोफाइल फ़ोटो लगा हुआ था वह सक्सेसफुली यहाँ से रिमूव हो चुका है। तो गाइज इस तरह से आप बहुत ही आसानी से गूगल पे से अपना प्रोफाइल फ़ोटो को हटा सकते हैं। तो गाइज आई होप ये वीडियो आपके लिए काफ़ी हेल्पफुल रही होगी। तो इसी तरह के हेल्पफुल वीडियो पाने के लिए इस वीडियो को लाइक कीजिए, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ इससे अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिए ताकि आपके दोस्तों को भी इस वीडियो का जानकारी मिल सके।